हेलो दोस्तों के दाल चल आप देख रहें स्पोर्स और यूट्यूब चैनल लेटर स्पोर्स के इंबॉक्स इन वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हाँ तो दोस्तो आज हम जिस प्रोड़क का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है बैडमिंटन रैकेट जो है कंपनी यॉनेक्स का जिसका पूरा नाम है यॉनेक्स कार्गोनेक्स 21 स्पेशल इस प्रोड़क की स्पेसिफिकेशन और परफॉर्मेंस जानने के लिए इस वीडियो क की अब देख सकते हैं यहाँ पे है यॉनेक्स का ब्रैंडिंग लोगो यहां पे है सीभीज का नाम जो की है कारवोनेक्स सीडिश एक भार हम कवर की कौलिटी कर्लेटे कि काफी काफी fine cover है दोस्तों आपको दिखा सकता हूँ मैं यह देखिए काफी अच्छी quality का cover है यह अब आते हैं हमारे main product पे जो है एक badminton racket यह company से अंstrung ही आया था जैसा कि आप देख सकते हैं यह strung डिलावा नहीं आया था अब बात करते हैं इस case head की जिन लोगो नहीं पताना यह badminton racket का head कैलाता है और यह material इसका shaft कैलाता है तो जो head है वो oval shape head है मतलब इसका जो shape है वो oval है और उसका shaft है वो बना है carbon graphite metal से जिन लोगो नहीं पता उनको मैं बताना चाहूंगा कि carbon graphite एक metal है जैसे कि आप देखते हैं बहुत सारे rackets में अलग-अलग metal यूज करते हैं च इसका head है वो HM carbon से HM graphite से बना है HM graphite हम अगर जानते हैं अगर आप नहीं जानते तो बताना चाहूंगा आपको HM graphite का full form होता है high modulus graphite high modulus graphite एक advanced शब्द है जिसको हम अगर simply बोलना चाहें तो simply उसका मतलब होता है stiff graphite मतलब काफी मजबूत graphite है दोस्तों यह और second चीज जो मैंने इस bad bunton racket में notice करी वो है इसका color बहुत attractive color है आप देख पारे होंगे बड़ा ही blackish color है इसका बहुत ही attractive है ज आपके लिस्टेबल रहेगा तो अगली चीज़ पर आते हैं जो है इस racket की tension जो 17 से 22 LBS में vary करती है highest LBS tension जो है 22 LBS इसके अलावा यह racket एक Japan made racket है जैसा कि इसको इसको बड़ेंशन है made in Japan अब हम बात करते हैं इस racket की performance की देखते हैं कि यह racket कैसा perform करेगा यह है defensive player racket मतलब अगर defensive खेलते हैं आप लोग तो यह racket आपको बहुत suit करेगा अगर आप लोग attacking खेलते हैं तो शायद आपको शायद यह racket suit ना करें दूसरी जो चीज़ है वो है इस racket का वजन जैसे कि मैं आपको पहले बताया था कि इस racket का वजन करीब 92 ग्राम के आसपास है जो की अंस्टंग program के वजन से racket से खेल रहे हैं तो आपको शूप करेगा अगर आप 85-86 यह थोड़ से और लेस वजन के racket से खेल रहे हैं तो शायद आपको यह racket suit ना करें थोड़ा सा है भी लगे थर्ड चीज है इसका बजट जैसा कि आप देख सकते हैं मैं आपको price tag of MRP साथ में डाल जो कि एक next to impossible चीज है next है इसका high strength frame होना इसका frame काफी high strength है one piece है और torque free है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कीजिए share कीजिए और अपने reviews कमेंड में बताइए तो मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में तब तक के लिए खेलते रहे हेल्दी रहे और अपना ध्यान रखिए यहाँ पे एक important बात है जब भी मैं आपको किसी product का budget बताता हूँ तो मैं उसके दो base पे आपको budget decide करता हूँ एक उसकी company की MRP और एक उसका selling price तो जो भी मैं आपको बताता हूँ उसकी MRP और selling price वो fix नहीं होता वो flexible होता है उपर नीचे fluctuate करता रहता है तो इस MRP और price को seriously मत लीजेगा एक और important information दोस्तों कि हमारा sports का business भी है तो हम offline भी sell करते हैं इस products को और online भी sell करते हैं हमारा offline store है जैपूर राजस्थान के अंदर और online हम marketplaces जैसे Amazon और Flipkart में भी sell करते हैं तो जो लोग जैपूर में रहते हैं वो हमारे store पर visit कर सकते हैं products को खरीच सकते हैं मैं store का address description में डाल दूँगा इसके साथ ही साथ अगर आप राजस्थान से बाहर रहते हैं तो आप Amazon Flipkart में हमारे products खरीच सकते हैं sports house पर जाके इसके अलावा अगर कोई business inquiries है तो मैं email डाल दूँगा उस पर में को business inquiry पूछ सकते हैं